नमस्कार दोस्तों आज हम बात करने वाले हैं सुर्योदा Small Finance Bank के बारे में कमपनी जिस हिसाब से बजनस करती है हम उसको समझेंगे साथी साथ हम ये समझेंगे कि अगर हम इस टाइम पेरियट पर सुर्योदा Small Finance Bank के सेयर को बाई करती है तो हमें कितना profit हो सकता है आने वाले कुछ सालों में ये जो Small Finance Bank होती है क्या ये हमें अच्छा कासा पैसा generate करके दे सकती है या नहीं दे सकती हम इसको भी समझेंगे सारे इसके fundamental और technical condition समझने के बाद हम ये decide करेंगे क्या हम इस company को हमें buy करना चीए या नहीं करना चीए हम buy या sell अपने due diligence से करेंगे आप अपने due diligence से किसी सेयर को buy या sell करेंगे यहां से केवल learning देना है सीखना है समझना है सीख समझ के पैसे को कमाना है invest करना on करना है तो चलिए हम देखते है स्मॉल फाइनस बैंक सुर्योद है स्मॉल फाइनस बैंक कमपनी जितने भी स्मॉल फाइनस बैंक के इस टाइम पे है आप यह notice कर रहे हैं कि इस टाइम पो जो fix deposit दे रही है आप देखे 9.6% का fix deposit है इतना fix deposit senior citizen के लिए है लेकिन आम ब्यक्ति के लिए भी यह 9% से कम नहीं होगा तो अगर 9% का कोई company fix deposit कोई bank fix deposit दे रहा है इसका मतलब है कि वो इससे ज़्यादा पैसा on कर रहा होगा यानि वो interest पे जो interest लोगों को दे रहा है जो loan लोगों को दे रहा है उससे ज़्यादा पैसा on कर रहा है तभी तो 9% का fix deposit दे पा रहा है तो company business अच्छा कर रही है और इस टाइम पे जितनी भी small finance bank अपने आपको grow करने के लिए चाहे एक कोटास small finance bank हो गया सभी company अच्छे तरीके से grow करते हुए देखने को मिल रही है साथ ही साथ इस company को अगर हम यहाँ पे कट करे तो यह इसके website पे आए है कपरी छोटे loan देती है small types के loan देती है जैसे अगर कोई मान लेते हैं आप किसी एक जगह पे रहते हैं आप एक place से दूसरे place पे जाते हैं यहाँ से आप क्या किये यहाँ पे चले आए तो आपके जो छोटे बैपारी है या छोटे लोग है जैसे कोई रिक्सा चलाने वाला उनका दुकान खोला हुआ है तो उसको पैसे की जरूरत पड़ेगी दूसरे नई जगा दुकान लगाना पड़ेगा तो इन बैंक के पास जाएगा एक लाग दो लाग उर्पे का यहाँ से क्या कर लेगा लोन ले लेगा उस लोन से अपने दुकान चलाएगा और धिरे-ध पर मन्थ अपनी कमाई से interest को क्या करेगा पे करेगा जनरली small finance bank का जो business है वो अच्छा खासा interest charge करती है आप notice करेंगे कि जो interest charge होता है वो 30% तक भी हो जाता है यानि अगर किसी कोई company कोई business 30-34% तक interest charge कर सकता है तो वो कितना अच्छे तरीके से grow हो सकता अगर वो अपने पैसे को सही तरीके से distribute करें दूसरा condition ये small ticket size के लोन देते हैं एक लाग दो लाग 25,000 रुपए 50,000 रुपए इतने तक का लोन देते हैं तो होता क्या है इसके डूबने के chances भी बहुत कम होते हैं और अगर किसी वज़े से क्योंकि 25,000 लेकर कोई भागेगा नहीं भागने वाले ब इस बैंकों का जो business है वो बहुत अच्छे तरीके से grow करता रहता है अगर हम इस company के fundamental देखें तो company केवल 1400 करोल की है यानि इसके जो growing के chances है वो बहुत जादा है ये company अभी केवल एक small micro cap की company है अगर company यहां से 10 times, 20 times, 100 times भी grow होने के chances रखती है क्योंकि अगर हम small finance bank में एक मैं आपको bank दिखाता हूँ, यहां पर हमने शुरियोदय small finance bank रखा हुआ है, यहां पर मैं search करता हूँ, श्क्रीनर पर जाता हूँ, और small finance bank में मैं equitas डालता हूँ, अब एक कोटास small finance bank का market cap है वो कितना है, 9000 करोल रुपे है, और यहां से भी यह company grow कर रही है, इसका अगर आप 500 करोल की company होने के बाद भी company का P 15 का है, और यहां पर केवल 1000 करोल का market cap होने के बाद company का P 18 का है, आप समझ सकते हैं कि company का P बहुत सस्ता, यानि छोटी company का P महना होता है, लेकिन यहां पर सस्ती valuation पर देखने को मिल रहा है, मैं एक आपको यहां पर small cap की जो company है, small finance company है, उसको बात करता हूँ, AU small finance bank, अब AU small finance bank का जो है, यह भी small finance bank है, इस company का market cap आप देखी कितना है, अगर इस company का market cap देख रहे हैं, यहां पर company का market cap है 50,000 करोड का, company 50,000 करोड की है, मैं कहता हूँ कि जो AU small finance bank है, और सुरियोधा small finance bank है, इन दोलों के data को आप देखिए, अगर हम यहां पर data पर आते हैं, और इनके result देखते हैं, तो company का result March 2023 में कितना आया है, 1000 करोड का company ने business किया है, 1000 करोड का market cap ही है, आप देखिए ना, company का market cap ही 14,000 करोड है, 14,000 करोड का कोई company है, कुसी का पूरा market cap है, और वो लगबग 1000 करोड की business कर रही है, क्या ऐसा AU small finance bank के साथ है, AU small finance bank का market cap है, 50,000 करोड, क्या March 23 में company ने 50,000 करोड का business किया है, अगर हम यहां से समझें, तो क्या company ने, अगर माल लेते हैं, वैसे ही जोल लेते हैं, 8,000, 5,000, 4,000, 4,000, अगर हम यही सारे quarters को जोल लेते हैं, यहां पर, March 2023 आ गया, ठीक है, 8,000 करोड का यहां पर हमको business देखने को केवल 8,000 करोड के business पे, आप समझेगा, 8,000 करोड के business पे, इस company को market cap कितने का मिला हुआ है, इस company को market cap मिला है, 50,000 करोड का, यहां पर, यह चीज़ आप समझ पा रहे हैं, कि company quarterly केवल 2,000 करोड का business करती है, जिसमें company profit तो अच्छा कास है, 400 करोड का profit है, लेकिन मैं यह कह रह 2,000 करोड के पर quarter, या 8,000 करोड के पर year के business पे, company को market cap मिला हुआ है, 50,000 करोड का, इक्विटास का आईए देखते हैं, हम इक्विटास का क्या business है, इक्विटास 9,000 करोड का है, और company का quarterly result कर हम लोग देखे, तो 1000 करोड का March में इसका revenue आया हुआ है, जिसमें company 190 करोड का net profit generate क की बाद में बात करेंगे, ठीक है, अभी हम केवल revenue की बात करती है, तो 1156 करोड का केवल company का March quarter का, जो data निकल क्या आ रहा है, अगर हम यहाँ पे yearly देख ले तो 4000 करोड, या quarterly देखे, तो 1000 करोड का company ने business किया है, 1000 करोड की revenue पे company को market cap कितना मिला है, 9000 करोड का, 9 times, और small finance bank सुरियोदय के साथ क्या है, सुरियोदय कितना business कर रहा है, तो सुरियोदय 1000 करोड का yearly business कर रहा है, और वहाँ पे 1000 करोड का yearly business है, और उसमें 1000 करोड का business कैसा था, quarterly था, तो अगर हम मानेंगे तो 4000 करोड हुगा, 4000 करोड का yearly business पे उसको market cap 9000 का मिला है, इस हिसाब से 1000 करोड के business पेज़ पे इस company को market cap 3,000 करोड का मिलना चाहिए आपके हिसाब से 3000 करोड का अभी market cap कितना है केवल 1000 करोड है तो यहां से is its market cap three times five times होते देर नहीं लगेगी मैं आपको यह समझाना चाह रहा हूं EU Small Finance का bank देखिए, company 50,000 करोड का है, company का market का 50,000 करोड है और company quarterly, अगर हम quarterly बात करें तो 2000 करोड का business करता है, अब अगर हम यहाते ज़रा इसे compare करती हैं, कि सुर्योदा Small Finance Bank अभी yearly केवल 1000 करोड का business करता है, तो EU Small Finance Bank कब 1000 करोड का business करता है, अगर हम इसको खोजे, कि EU Small Finance Bank कब 1000 करोड का business करता था, यह निगल क्या आ रहा है, मार्च 2016 में, मार्च 2016 में, company 1000 करोड का business करती थी, जो आज हमारा सुर्योदे Small Finance Bank business कर रहा है, तो 16 से कितना time हुआ, 4 साल उधर, 3 साल उधर, यानि कितने times हुए, 7 साल, 7 साल में, इस company का business, अगर इस time पे company का market cap केवल 1000 क करोड का है, तो यहां से 7 साल में, 50 गुना का profit होना चाहिए कि नहीं होनाची market cap में, तो सुर्योदे Small Finance के बास, जो growth के chances है, वो बहुत जादा है, बस मैं आपको यह समझाना चाहरा हूँ, कि जो सुर्योदे Small Finance Bank है, इस company के जो growth के chances है, वो यहां से बहुत जादा है, company 1000 तक जाने का माददा रखता है, जितना ये EU Small Finance Bank है, और इतना जाने में कितना time लगेगा, इतना business करने में कितना time लगना चाहिए, तो यहां से business करने में मैं कहता हूँ, 10 साल लग जाते हैं, चली 10 साल ही लग जाते हैं, सुर्योदे Small Finance Bank को 1000 करोड से 50,000 करोड तक बनने हुए तो कितने गुने का profit है, कितने गुने market cap की profit है, तो यहां से 50,000 करोड बनने में 50 गुने की profit है, मैं कहता हूँ 50,000 करोड का market cap नहीं होता है, 25,000 करोड का ही market cap हो जाता है, तो कितने का profit है यहां से 25 times का profit है, 25 times company grow होते हुए देखने को मिलेगी, आज से 10 साल बात, मैं long term की horizon की बात करता हुए 10 साल बात company का जो market cap है वो यहां से 25,000 क्रोड हो जाएगा अगर किसी company का market cap ही यहां से बढ़के कितने times 25 times बढ़ जाता है तो उस company का share यहां से 100 times बढ़ने में देरी नहीं लगेगी यह चीज़ आप समझेगा यहां से जो market cap अगर यहां से 25 गुना बढ़ता है तो आप समझेगे कि share price यहां से 75 गुना बढ़ते हुए लग जाएगा 100 times बढ़ जाएगा तो आपको जो यह company का share price 136 का दिख रहा है यह आपको 13,600 का भी देखने में देखने को मिल सकता है आने वाले 10 सालों के बाद अब होगा क्या उसमें company अपने आपको split कर देगी साथ face value जो 10 का है वो face value 1 का हो जाएगा तो जो 13,600 का price है वो 1360 का देखने को मिलेगा लेकिन ऐसा होने के chances हो सकते हैं मैं कहें नहीं कह रहा हूँ कि होई जाएगा लेकिन ऐसे होने के chances हो सकते हैं क्योंकि जिस साब से company business कर रही है जिस साब से company का fundamental है वो बहुत कुछ बया करता है अब देखे जड़ा company का rose कितना है 6.80 और आरोई कितना है 5F तो company लगातार अच्छा business कर रही है अब rose और आरोई की बात करेंगे तो company धीरे धीरे अपने business को बढ़ा रही है अभी बहुत छोटी company है तो rose और आरोई भी आपको थोड़ा कम देखने को मिलेगा company के पास 6,000 करोड का करजा है अब देखे कोई business जो banking sector होता है उसमें debt को नहीं देखा जाता क्यों नहीं देखा जाता क्योंकि company कहीं से loan लेती है जो ये आप bank में पैसा जमा करती है वो भी इसका क्या आता है करजा के रूप में ही माना जाता है ठीक है तो यहां से company के पास 6 चार्ड पे company का जो लिस्टिंग प्राइस था 2021 वाले time period में था 2000 मार्स दोजार अक्यस में तो उस time पे company का जो share price था वो लगभग 300 के करीब था कितना था 300 रुपय के करीब था उसके बाद बहुत huge गिरावट देखने को मिला वहां से अगर आप इस गिरावट को measure करेंगे तो वह गिरावट लगभग आता 74-75% का तो company 75% नीचे गिर जाती है और वहां से फिर ये company grow होती है ठीक है तो इस time पे जो business चल रहा था मैं उसको compare करना चाहता हूं March 2021 में किस company का business कैसा था तो यहाँ पर हम आ जाते हैं early result पे और early result पे हम देखते हैं March 2021 में company का business कैसा था तो March 2020-2021 का अगर हम data की बात करें इस time के time period की बात करें तो इस time पे March 2021 में company 700 करोड का business करती थी उस 700 करोड पे company को financial profit नहीं होता था loss होता था minus 49 करोड का लेकिन other income की होजने की वज़े से 76 करोड का other income था और इस सब चीजों की वज़े से company 12 करोड का net profit generate कर रही थी March 2022 में company 942 करोड का business की जिसमें minus 200 करोड का financial profit नहीं losses ही हुआ और total 93 करोड का loss होता है March 2023 का quarter में देखेंगे अगर हम इसका quarterly result भी देखे तो आपको बहुत कुछ देखने को मिलेगा पूरे March quarter में जो June 2022, September 2022, December 2022 और March 2023 ये चारो quarter का अगर अप ध्यान से इसको compare करके समझने की कोसिस करेंगे कोई अच्छी वीडियो होती तो उसमें time लगता ही है, time तो आपको लगाना ही पड़ेगा company 200 करोड, 200 करोड, 200, 300 करोड, 339 करोड का business की, company net profit में 8 करोड, 13 करोड, 18 करोड, 39 करोड का business की है इन तीनों quarter में company financial profit में नहीं थी, लेकिन जो March 23 का result आया है, वो ये बता रहा है कि अब company fully financial profitable company बन चुकी है अब यहां से इसकी journey का growth जो मिलेगा, वो rocket की रपतार से यहां से आगे जाते हुए देखने को मिलेगा और total data देखें तो company 78 करोड का net profit generate की है, तो अगर कोई company 73 करोड का net profit generate कर रही है, जबकि उससे पिछले quarter, पिछले year तक company लगातार loss generate करते आ रही थी, अभी हां यह profit generate कर रही है तो इसका मतलब ने कि company में turnaround हो रहा है, और यह turnaround आपको हर जगे देखने को मिलेगा दूसरी condition, company का reserve देखिए, कुछ सीजर notice करने लाइक सीज़े, आपके सामने हम रखने वाले हैं company का reserve March quarter में, March 2022 में, March 2023 का अभी data नहीं है, March 2022 में ही company के पास 300 करोड का reserve था 1300 करोड का reserve company के पास होता है, और company का market cap के वल 1400 करोड है, अब इस quarter का result आएगा reserve आएगा तो आप देखेंगे, कि company के पास लगबग 1500 करोड का reserve होता है, और company का market cap के वल 1400 करोड है, तो इसका मतलब है कि आपको एक सस्ते valuation में company देखने को मिल रही है, एक सस्ते valuation पे, अब यहाँ पे अगर हम इस company का देखते है CWIP, तो company के पास 600 करोड का fixed assets है, उसमें company 49 करोड तो capital अपना लगा रही है, अपना विजनस अच्छा हो नहीं सकता है, तो लगातार company अच्छा खासा क्या कर रही है, और अच्छा खासा investment भी कर रही है, आप देखिए न, 2000 करोड, 1800, 800, 600, 300, 500, 94 करोड का इसका company का investment है, अब यहां से हम इस company के अगर हम share holding patterns को देखे, तो 28% promoter holding था, वो यहां पर 28 है, यहां पर 23% है, 9% जो मार्स 2022 में FIs के पास था, वो घटके 1 हो गया है, और DIs के पास अभी भी 20% की holding है, पब्लिक जो यहां पर दिखा रहा है 54%, तो 54% पब्लिक के हाथ में नही इसके shares पड़े हुए, और धीरे-धीरे आप यह notice करेंगे, कि जितने भी यह FIs, DIs या और HNI हैं, यह धीरे-धीरे पब्लिक से माल खरीते जाएंगे, और इनका business लगातार क्या होता रहेगा, ग्रो होता रहेगा, क्योंकि fundamental strong company है, अब यहां से डरने वाली बात नहीं है, कि share holding patterns है, वो केवल और केवल 23% है, जो 28 से, देखे, यह माल बिका है, तो वो FIs और DIs और HNI के हाथों में ही गया है, रिटेलर के हाथों में नहीं गया, इस सीज को भी समझने वाली बात है, और दिरे-दिरे जब promoters को लगेगा कि नहीं, अब business अच्छा हो गया है, तो उसके पास पैसे आएंगे, तो वो इस माल को क्या करेगा, और खरीदेगा, इसमें कोई दिक्कत घवराने वाली बात नहीं है, अब हम इसके चार्ट को देखती है, तो कमपनी जो मार्स 2021 में 300 करोल रुपए, 300 रुपए के प्राइस पर थी, और उस टाइम पर कमपनी का बिजनस आप देखेंगे, मार्स 2021 में, तो निगेटिव था, मार्स 2021 में कमपनी 12 करोल का क्य वल नेट प्रॉफिट जनरेट कर रहा है, तो वहाँ से नेट प्रॉफिट पास गुना हो गया है, चे गुना हो गया है, और यहां से सेल्स कितने टाइमस बढ़ा है, तो सेल्स भी लगब क्या आता है 55 परसेंट का यानि यहां से 55 परसेंट का डिसकाउंट देखने को मिल रहा है दूसरी कडिशन चार्ट में और क्या हो रहा है वह चीज अगर हम सीखेंगे तो बहुत कुछ सीखने को मिलेगा हमको यहां प्राइस का हार्डल था इसको कंपनी ने ब्रेक कर दिया है और यह hurdle था कितने का यह hurdle था 126 रुपय का 126 रुपय का company ने इस hurdle को break कर दिया है यानि अब company लगातार उपर की तरब grow होते हुए देखने को मिलेगा ही मिलेगा जिस हिसाब से company का business चल रहा है क्योंकि अब यहाँ पे company का bottom यहाँ पे बन चुका था और यहाँ पे wait करने वाली सीज क्या थी इस range को 126 का range 126 का range अगर break करता है तो आप इसका stop loss लगा कि मतलब अगर को stop loss लगाना चाहे कि मेरा loss ना हो तो 126 रुपय का stop loss लगा कि वो उसको क्या कर सकता है ride कर सकता है और किस range के लिए ride कर सकता है सीधे जो पुराना high बना था 300 का price का उस तक यहाँ पे ride कर सकता है अगर वहाँ तक जाता है company का price तो आपको 120% का profit देखने को मिलेगा और यह 120% का profit कितने सालों में देखने को मिलेगा यह 120% का profit आने वाले एक या डेड़ साल में आपको देखने को मिल जाना चीए क्यों क्योंकि जिससाब से company business कर रहा है जिससाब से इसके technical chart बता रहे है वो ऐसा ही बता रहे है कि इस company में grow लगातार बना हुआ है एक hurdle आपको और मिलने वाला है वो hurdle निकल के आता है इस वाले range का जो की price निकल के आता है 152 का अगर company का price 152 को इस month या next month तक break कर देता है तो आप समझेगा कि ये company का share price आप रुकने वाला नहीं है और वो आपको 300 के करीब जाते हुए देखने को मिलेगा ही मिलेगा इसमें कोई दो राए नहीं है क्योंकि ये दोनो hurdle बहुत बड़े hurdle है समझेगा एक बार company यहां से आने के बाद नीचे फिक दिया गया था और कितना percent नीचे फिक दिया गया था आप इस चीज़ को notice करिएगा company यहां से 50% नीचे आई थी एक चीज़ notice करिएगा company यहां से कितने percent 50% नीचे आई थी, तो किसी कंपनी को इस range से 50% नीचे फिक दिया गया था, इसका मतलब है ये बहुत बड़ा hurdle है, अगर company's hurdle को break करती है, इसका share price से hurdle को break करता है, तो share price यहाँ से आपको 300 या 300 से उपर जाते हुए देखने को मिल सकता है, दूसरा condition, एक hurdle ये था, इस hurdle पर company का share price क जब company break करीगी, पहला hurdle कंपनी ने पार कर लिया है, और अगर company दूसरे hurdle को पार कर लेती है, तो इस range को ध्यान में रखिएगा, कि इस range पर आने के बाद company थोड़ी बहुत रुकावट दे सकती है, एक अग महीने, अगर इस range पर आती है, तो एक दो महीने तक यहाँ पर रु 200 DM में का चार्ट लगाती है, तो कुछ सीज़े आपको देखने को और मिलेगा, यहाँ पर बाके drawing हम हटा देते हैं, ताकि आपको समझाने में आसानी हो, अब देखिए जड़ा 200 DM में का चार्ट, जब 200 DM में पर आया था, वहीं से तो इसको फिका गया था, 200 DM में के पास में चलता रहा, अब यहाँ पर सही तरीके से 200 DM में को क्या किया है, ब्रेक किया है, और इस ब्रेकिंग में इस चार्ट को यह जो पुराना वाला 36% का डाउन ग्रेड था, इसको भी कंपनी ने ब्रेक किया है, तो एक सही मौका है, सही टाइम है, ऐसी कंपनी में इन्वेस्टमे तो मेरे इसाब से अब इस कंपनी को 300 प्राइस तक जाने से कोई रोक नहीं सकता, और यह 300 का प्राइस मैं कहता हूँ, कि इसको आने में अगर पूरे एक साल का टाइम पिरियड भी लग जाता है, तो भी आपको एक साल में 170% का नेट प्रॉफिट जनरेट होते हुए देख राब नहीं है, ऐसे ही fundamental strong वीडियो के लिए इस चैनल को सब्सक्राइब करिए और अपने friends को share करिए और इस group को आगे बढ़ाने में help करिए, जल्दी से 1000 subscribers कम्प्लीट कराईए आप सभी लोग और उसके बाद मैं आपको जो अभी मैं जो वीडियो बना रहा हूँ, वो केव के सामने आकर वीडियो को बनाता रहा हूँ, बहुत बहुत धन्यवाद आप सभी का, thank you, thank you so much